हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी कुशल मंगल होंगे, अच्छे से होंगे। परमपिता परमात्मा से हम आपके अच्छे स्वस्थ व सुखद जीवन की कामना करते हैं। दोस्तों, जिस औषधि के विषय में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, वह बहुत ही रामबाण औषधि है। उस औषधि के विषय में जानकर विज्ञान जगत भी हैरानी में पड़ गया था। दोस्तों, उस औषधि के विषय में बताने से पहले आपसे कहना चाहूँगा, यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएँ। जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। साथियों, शुरू करते हैं। उस औषधि का नाम है काला बमीरा। जी हाँ दोस्तों, काला बमीरा उन व्यक्तियों के लिए रामबाण औषधि का कार्य करता है जिनके दांत गुटखा, पान, तंबाकू इत्यादि खाने की बदौलत से पीले पीले हो जाते हैं तथा उन पर अनेकों मैल जम जाते हैं। साथ ही उनके मुंह से दुर्गंध आती है तथा उनको पारिया जैसी बीमारी होती है। ऐसे व्यक्तियों के लिए काले बमीरा की पत्तियों को लेकर उन्हें अच्छी प्रकार से सुखा लें और उसमें थोड़ा सा अजवाइन और नींबू निचोड़ लें और इस चूरन को फिर रोज़ाना आप बुर्श के माध्यम से या अपनी उंगली के माध्यम से अपने दांतों पर अच्छी प्रकार से करें। तो इस प्रकार से आप करते हो तो आप अपने पीले गंदे दांतों से बिल्कुल छुटकारा पा सकते हो। साथ ही मैं आपको बता दूं, जिन व्यक्तियों के मुंह से दुर्गंध आती है वो व्यक्ति यदि काले बमीरा की पत्तियों का नित्य रोजाना खाली पेट सेवन करते हैं तो वह अपने पेट के अंदर के कृमि तथा अपने मुंह की दुर्गंध व पारिया जैसी समस्या से बिल्कुल निजात पा सकते हैं। यह उनके लिए रामबाण औषधि का कार्य करती है। धन्यवाद साथियों, यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।